Dear aspirant, welcome you all in Manu Academy. आज हम दो ऐसे क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं जिसमें जनरली काफ़ी सारे जो एस्पिरेंट्स हैं वो कंफ्यूज होते हैं, और कंफ्यूज होते हैं तो डेफिनेटली किसी न किसी से पूछते हैं, सर्च करते हैं। मेरे पास भी इससे रिलेटेड कई सारे क्वेश्चंस आए तो मैं सोचा कि एक डिटेल वीडियो बना देता हूं। पहला क्वेश्चन यही है कि मतलब क्या होता है Equivalent Qualification का। आप लोगों ने देखा होगा कि कई बार जब गवर्नमेंट की पोस्ट आती है तो वहां पे मेंशन्ड होता है कि सपोज कर लीजिए कहीं पे आपको मांगा गया है कि यहाँ पे बीएससी केमिस्ट्री चाहिए या फिर यहाँ पे बीटेक चाहिए, उसके बाद और करके मेंशन किया गया रहता है कि any qualification in either of above discipline declared equivalent to the central government और स्टेट गवर्नमेंट। फिर इसके बाद इसका कहने का मतलब यही होता है कि कोई भी ऐसी क्वालिफिकेशन जो यहाँ पे जो क्वालिफिकेशन मांगी गई है उसके इक्विवेलेंट बताया गया है स्टेट गवर्नमेंट द्वारा या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा, तो उसको भी यहाँ पे हम एलिजिबल मानेंगे। तो अब यहाँ पे हम यही समझने की कोशिश करेंगे कि ये Equivalent Qualification होती क्या है जो कि यहाँ पे मेंशन होती है। और जनरली हर जो पब्लिक एडवर्टीजमेंट होता है, पब्लिक एम्प्लॉयमेंट के लिए जो आता है, मतलब सरकारी जो एडवर्टीजमेंट होते हैं उनमें ये चीज़ें मेंशन होती ही होती हैं। दूसरी चीज़ कि चलो अगर हमें पता चल गया कि यहाँ पे क्वालिफिकेशन में जो मांगा है मेरी ब्रांच उसके लिए एलिजिबल है क्योंकि मेरी ब्रांच उसके इक्विवेलेंट है, तो उसके लिए सर्टिफिकेट कहाँ से लाएंगे, क्योंकि वहाँ पे ये भी मेंशन रहता है कि अगर आपकी ब्रांच इक्विवेलेंट है तो आपको इक्विवेलेंसी का सर्टिफिकेट प्रोड्यूस करना पड़ेगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे। तो वो सर्टिफिकेट हम कहाँ से लेके आए, कैसे दिखाएं, ये सारी चीजें हम वन बाय वन करके समझेंगे। होप सो कि क्वेश्चन क्या मैं आपको बता रहा हूं वो आपको समझ में आ गया होगा। एक एग्जाम्पल से समझाता हूं कि ये जो इक्विवेलेंसी होती है, इक्विवेलेंट जो होती, क्वालिफिकेशन होती है, वो कितने टाइप्स के हो सकते हैं ब्रॉडली अगर हम बात करें तो। कहीं पे मान लीजिए कोई पोस्ट आई और वहां पे लिखा है कि अगर आप इसको अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए, कोई स्पेसिफिक स्ट्रीम मेंशन नहीं कर रखा है, बैचलर डिग्री सिंपल मेंशन कर रखा है और मेंशन किया है कि या तो बैचलर डिग्री के इक्विवेलेंट कोई होना चाहिए। ठीक है, जैसे जनरली यूपीएससी का आप देखोगे जिससे लोग आईएएस आईपीएस बनते हैं तो वहां पे ये मेंशन किया गया रहेगा। अब ये भी एक इक्विवेलेंट यहाँ पे मेंशन किया है, इसका मतलब सिंपल होता है कि आपके पास बैचलर डिग्री हो या फिर कोई डिग्री आपने ऐसा कर रखा है जहां पे बैचलर मेंशन नहीं है बट वो बैचलर के इक्विवेलेंट है। जनरली मैं इंडियन एजुकेशन सिस्टम की बात करूं तो जो भी बैचलर डिग्रीज हैं सब में बैचलर मेंशन ही होता है। कहीं आप फॉरेन ओरेन से करके आए हो उसमें कुछ अलग मेंशन है, क्योंकि कई बार इस टाइप के कंफ्यूजन होते हैं जब आप फॉरेन से पढ़ के आते हो तो उस टाइम पे आपको इक्विवेलेंसी प्रोड्यूस करना पड़ेगा कि आपकी जो ये डिग्री है वो बेसिकली बैचलर डिग्री ही है कनाडा में, जहां से या यूएस में या फिर कहीं से करके आए हो, वो बैचलर डिग्री के बराबर होती है। उस टाइम पे आपको ये सर्टिफिकेट चाहिए।
इंडिया से जनरली आप पढ़े हो तो आपको यहाँ पे कोई इक्विवेलेंट सर्टिफिकेट प्रोड्यूस करने की जरूरत नहीं होती है, क्योंकि आपके सर्टिफिकेट में मेंशन्ड ही होता है वर्ड बैचलर। अब इंडिया में भी मान लो कोई ऐसी ड्रीम्ड यूनिवर्सिटी है, ऑटोनोमस बॉडी है कोई, जो अपने तरीके से कोई कोर्स डिजाइन कर लिया और वहां पे उन्होंने बैचलर नहीं मेंशन कर रखा है, उस केस में आपको उस यूनिवर्सिटी से इक्विवेलेंट सर्टिफिकेट प्रोड्यूस करना पड़ेगा। बट मेरे नॉलेज में मैंने अभी तक ऐसा कोई कोर्स नहीं देखा है जो बैचलर के इक्विवेलेंट है बट उसमें बैचलर मेंशन नहीं है। अगर बैचलर के इक्विवेलेंट है तो वहां पे बैचलर मेंशन होता ही होता है जनरली, ठीक है। नहीं है तो आपको प्रोड्यूस करना पड़ेगा, कहां से मिलेगा वो मैं आगे आपको बताऊंगा आगे वाले क्वेश्चन में। जनरली जो इक्विवेलेंसी का प्रॉब्लम होता है वो बेसिकली दो पैरेलल स्ट्रीम है बट डिफरेंट डिफरेंट स्पेशलाइजेशन की हैं और किसी एक पर्टिकुलर स्पेशलाइजेशन को क्वालिफिकेशन में मेंशन कर रखा है, वहां पे कंफ्यूजन होता है कि यार यहाँ पे तो एक ही नाम मेंशन कर रखा है, मेरी वाली ब्रांच इसकी इक्विवेलेंट है कि नहीं है, ये मैं कहां से चेक करूं। नहीं समझ में आया कोई बात नहीं, आगे मैं एग्जाम्पल से समझाया हूं, हर चीज पता चल जाएगा। यहां तक तो इंट्रोडक्शन चल रहा था, मैं आपको क्वेश्चन समझाने की कोशिश कर रहा था कि कहां कहां पे आपको प्रॉब्लम होता है। अगर मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बाकी ये सारे प्लेटफॉर्म हैं जहां पे आप मुझसे जुड़ सकते हैं। अब मेन क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो पहली चीज मैं आपको एग्जाम्पल से समझाता हूं कि what is the meaning of equivalent. Qualification के मैटर में हम बात कर रहे हैं, इसके डिक्शनरी मीनिंग में तो बहुत सारी चीजें आ जाती हैं, ठीक है। क्वालिफिकेशन के हिसाब से हम बात कर रहे हैं। अगर कहीं पे डिप्लोमा मांगा हुआ है और आप बीटेक डिग्री हो तो ऐसा नहीं कह सकते कि डिप्लोमा बीटेक के इक्विवेलेंट है, बीटेक डिप्लोमा के इक्विवेलेंट है। बीटेक डिग्री हायर है। और जनरली एक प्रोसेस होता है कि जहां पे भी लोअर, लोअर डिग्री एलिजिबल है वहां पे higher degree by default eligible होती है। कई सारे केसेज ऐसे आ रहे हैं जहां पे लोअर डिग्री एलिजिबल होता है बट उसी स्ट्रीम का हायर डिग्री एलिजिबल नहीं होता है। एग्जाम्पल के लिए जेई पोस्ट, जूनियर इंजीनियर की पोस्ट कई सारे स्टेट्स में ऐसी हैं, डिप्लोमा एलिजिबल होता है बट बीटेक एलिजिबल नहीं होता है। तो ये एक बेसिकली स्पेसिफिक केस है जो स्टेट गवर्नमेंट ने अपने पावर का यूज करके किसी एक पर्टिकुलर चीज को पर्टिकुलर लोगों के लिए रिजर्व कर दिया है, तो उसमें हम कुछ नहीं कह सकते, बट बाय डिफॉल्ट ये होता है एलिजिबल। चलिए, तो जो अप एंड डाउन है एजुकेशन में उसको इक्विवेलेंसी में कंसीडर नहीं करेंगे। जैसे मैंने कहा दो पैरेलल स्ट्रीम है उसमें इक्विवेलेंसी का कंपैरिजन होगा। जैसे सपोज कर लीजिए कहीं पे वैकेंसी आती है, कोई सी भी वैकेंसी आप एज्यूम कर सकते हैं, इंजीनियरिंग से रिलेटेड मैं एग्जांपल दे रहा हूं, नॉन टेक के लिए भी आप सिमिलर एग्जांपल ले सकते हो। यहाँ पे मैक्सिमम कैंडिडेट मैकेनिकल ऑटोमोबाइल के हैं, इसीलिए मैंने मैकेनिकल ऑटोमोबाइल का एग्जांपल लिया है और इसके अलावा इसका कोई इंटेंशन नहीं है। मान लीजिए कोई वैकेंसी आती है, वहां पे मेंशन किया गया है कि आपके पास डिग्री होनी चाहिए मैकेनिकल इंजीनियरिंग में या फिर ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग में, तब आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हो, आप फिलअप कर सकते हो। अब मान लीजिए कोई ऐसा कैंडिडेट है जिसके पास डिग्री है प्रोडक्शन में, जिसके पास डिग्री है मैन्युफैक्चरिंग में, जिसके पास डिग्री है ऑटोमोबाइल में, क्या ये बंदा इस पोस्ट के लिए एलिजिबल है या नहीं है?
अब ये देखना होगा कि ये जो प्रोडक्शन ब्रांच है जहां से उसने किया है, जिस यूनिवर्सिटी से किया है, जिस कॉलेज से किया है, क्या उस कॉलेज उस यूनिवर्सिटी का जो प्रोडक्शन ब्रांच है वो मैकेनिकल के इक्विवेलेंट है कि नहीं, मैन्युफैक्चरिंग ब्रांच जो है वो मैकेनिकल के इक्विवेलेंट है कि नहीं, जो ऑटोमोटिव ब्रांच है, ये ऑटोमोबाइल नहीं है ऑटोमोटिव है, ये जो ऑटोमोटिव ब्रांच है ये ऑटोमोबाइल के इक्विवेलेंट है कि नहीं। अगर इक्विवेलेंट है तो एलिजिबल होगा, अगर इक्विवेलेंट नहीं है तो एलिजिबल नहीं होगा। अब आपके मन में एक और सवाल आ सकता है कि मान लीजिए हम अलग-अलग जगह से प्रोडक्शन में इंजीनियरिंग किए हैं, तो क्या ऐसा पॉसिबल है कि एक यूनिवर्सिटी का प्रोडक्शन इक्विवेलेंट हो मैकेनिकल का और दूसरे यूनिवर्सिटी का प्रोडक्शन मैकेनिकल के इक्विवेलेंट नहीं है? तो जवाब होगा हाँ, बिल्कुल पॉसिबल है। क्योंकि जब कोई बॉडी या जब कोई यूनिवर्सिटी या जब कोई ऑटोनोमस कॉलेज ये कोर्स डिजाइन करता है और उसका नाम कुछ रेगुलर जो ब्रांचेज चल रही होती हैं उनसे अलग रखता है, जैसे पहले मैकेनिकल ट्रेडिशनली चलता आ रहा, मान लीजिए उसके जगह पे किसी ने प्रोडक्शन रखने का मन किया, प्रोडक्शन ज़्यादा अच्छा ही हम रखेंगे, तो जब वो क्रेडिट, उसका करिकुलम, उसका सिलेबस बनाएगा तो उसको अप्लाई करना पड़ता है, एक एप्लीकेशन देना पड़ता है। मान लो एक टेक्निकल है तो ए आई सी टी में एप्लीकेशन देना पड़ेगा उसको, ठीक है, या फिर जिस यूनिवर्सिटी से वो एफिलिएटेड है उसमें देना पड़ेगा। अगर ऑटोनोमस है तो डायरेक्टली ए आई सी टी में जा सकता है। अगर किसी यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड है पर्टिकुलरली तो उस यूनिवर्सिटी को एप्लीकेशन देगा, वो यूनिवर्सिटी ए आई सी टी को या फिर दूसरे गवर्निंग जो बॉडी है उनके पास भेजेगी। वो ये कहेंगे कि जो मैकेनिकल में पढ़ाया जाता है, जितना यहाँ पे क्रेडिट है, जो सिलेबस यहाँ पे है, ऑलमोस्ट वही सारी चीज़ हम प्रोडक्शन में पढ़ाते हैं, इसलिए जो हमारे कॉलेज या हमारे यूनिवर्सिटी की जो प्रोडक्शन की डिग्री है उसको इक्विवेलेंसी का सर्टिफिकेट दिया जाए। तो जिस भी बॉडी को देंगे वो वेरीफाई करेंगे, अगर बात सही रहेगी, उनको लगता है कि इक्विवेलेंसी का सर्टिफिकेट देना चाहिए तो दे देंगे। और यहीं पे मान लीजिए कोई दूसरा कॉलेज है, उसने भी सेम एप्लीकेशन डाला और वेरीफाई किया गया और उनको लगा कि नहीं यार इसका वाला प्रोडक्शन जो है ना वो मैकेनिकल के इक्विवेलेंट नहीं है, दोनों को बराबर नहीं मान सकते, तो वो बिल्कुल उसको नहीं देंगे। तो बिल्कुल पॉसिबल है कि किसी कॉलेज में सेम ब्रांच को इक्विवेलेंसी का सर्टिफिकेट दे दिया जाए, किसी दूसरे कॉलेज या दूसरे यूनिवर्सिटी या दूसरे ऑटोनोमस बॉडी को ऐसा सर्टिफिकेट नहीं दिया जाए, ये पॉसिबल है। उसी तरीके से मैन्युफैक्चरिंग में भी हो सकता है, उसी तरीके से ऑटोमोटिव में भी हो सकता है। तो ये श्योर नहीं है कि पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी का अगर ऑटोमोटिव ऑटोमोबाइल के इक्विवेलेंट है तो मेरा वाला भी होगा, मैं बाय डिफॉल्ट अज्यूम कर लेता हूं, ऐसा आप मान के नहीं चल सकते। इसी तरीके से इंजीनियरिंग की जो दूसरी ब्रांचेज है ना, उनमें भी सब ब्रांचेज तो आई गई हैं, उनके भी ढेर सारे बच्चे हो गए हैं, तो उनका भी आप वेरिफिकेशन कर सकते हो कि ये बेसिकली इक्विवेलेंट हैं कि नहीं है। कैसे करेंगे, प्रूफ कहां से लाएंगे, वो मैं आगे वाले स्लाइड में बताऊंगा आपको। अभी के लिए नॉन टेक का भी डिस्कशन कर लेते हैं, हो सकता है कोई नॉन टेक का हो, उनको ये सारे एग्जाम्पल समझ में नहीं आ रहे हैं। और ये मैं प्रैक्टिकल एग्जाम्पल डिस्कस कर रहा हूं, किसी लड़की ने, साउथ इंडियन ने मुझे भेजा था, उनके यहाँ बेसिकली पोस्ट आई थी रेंज फॉरेस्ट ऑफिसर का, जिसमें मांगा गया था कि आपके पास बीएससी या फिर एमएससी डिग्री होनी चाहिए एग्रीकल्चर में। उनका मोहतरमा का क्वेश्चन ये था कि मेरे पास एमएससी है बॉटनी में, तो क्या मैं एलिजिबल हूं इस पोस्ट के लिए?
मेंशन क्या किया गया है, ध्यान से सुनना, एग्रीकल्चर मेंशन किया गया है। उनके पास डिग्री किसमें है, उनके पास है एमएससी डिग्री बॉटनी में, और यहाँ पे मेंशन किया गया है बीएससी हो या फिर एमएससी हो एग्रीकल्चर में। तो ये पूछ रही थी कि क्या मैं यहाँ पे एलिजिबल हूं। अब यहाँ पे इक्विवेलेंसी चेक करना पड़ेगा कि क्या पर्टिकुलर जिस यूनिवर्सिटी से ये मोहतरमा पढ़ी हैं उस यूनिवर्सिटी का बॉटनी का कोर्स क्या एग्रीकल्चर के बराबर होता है, एमएससी के एग्रीकल्चर के बराबर होता है। बराबर होता होगा तो उनको सर्टिफिकेट प्रोड्यूस करना होगा और बिल्कुल ये एलिजिबल हो जाएंगी। अब सारा क्वेश्चन घूम फिर के इसी बात पे आ गया है कि ठीक है, ये सब चीजें तो समझ में आ गई, अब ये बताओ कि कहां से चेक करें कि हमारी वाली जो ब्रांच है वो पर्टिकुलर इसके इक्विवेलेंट है या फिर कोई इक्विवेलेंसी का सर्टिफिकेट मांगता है तो वो कहां से लेके आए। ये समझने के लिए मैं आपको एक पीडीएफ दिखाता हूं, रिसेंट की पीडीएफ है, आपको सारी चीजें क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगी। और यहाँ पे आपको एक पीडीएफ नजर आ रही है। जनरली गवर्नमेंट इस टाइप के जो ऑर्डर होते हैं वो गजट में पब्लिश कर देती है, और ये मैंने डाउनलोड भी नहीं किया अभी, आप देख पाओगे तमिलनाडु गवर्नमेंट का जो एक्सटेंशन है, ऑफिशियल एक्सटेंशन, वो यहाँ पे आपको नजर आ रहा होगा। इस पीडीएफ में आपको दिखाता हूं, जैसे मैंने पहले ही कहा कि स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट जिसके जुरिडिक्शन में आपका कोर्स आता है, college, university, whatever that, उसके लिए वो इक्विवेलेंसी का सर्टिफिकेट जारी करते हैं। जैसे ये मैं मुझे रिसेंटली मिल गया आसानी से, तो यही मैं आपको दिखा देता हूं। आप जिस भी स्टेट के होगे अपने यहाँ पे आप थोड़ा सा एफर्ट लगा के चेक कर सकते हो, एफर्ट नहीं लगाना है तो अपने कॉलेज में आप कॉन्टेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे देखो, ये तमिलनाडु गवर्नमेंट ने निकाला है। किस यूनिवर्सिटी के लिए निकाला इन्होंने? बेसिकली अन्ना यूनिवर्सिटी के लिए। यहाँ पे vice chairman Tamil Nadu state council for higher education के साथ जो मीटिंग्स हुई थी, उन मीटिंग्स में जो डिसीजन लिया गया था, बेसिकली जो रेजोल्यूशन था, उसी रेजोल्यूशन को यहाँ पे मेंशन किया गया है। अब एक एक करके आप थोड़ा सा पढ़ लीजिए। अब यहाँ पे देखो वो रेजोल्यूशन मेंशन किया गया है, public service education qualification consideration of MSc software engineering five year course, integrated course है ये। कौन ऑफर करता है? Anna university, as to whatever equivalent to the MSc computer science degree for the purpose of employment in public service. ये सिंपली कह रहे हैं कि मान लीजिए कोई वैकेंसी आती है सरकार की और वहां पे मांगा गया रहता है कि एमएससी कंप्यूटर साइंस में चाहिए, और कोई कैंडिडेट या कोई एस्पिरेंट ऐसा है जो अन्ना यूनिवर्सिटी से पढ़ा है और उसके पास डिग्री है एमएससी इन सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में, तो वो इस पोस्ट के लिए एलिजिबल है, क्योंकि ये दोनों जो डिग्री है इक्विवेलेंट है, बराबर है। ठीक है, ये कौन कह रहा है? गवर्नमेंट कर रही है। उसी तरीके से यहाँ पे मेंशन किया गया है, ये जो कॉलेज है सेम डिग्री इशू करता है, मैं दोनों दिखा रहा हूँ, ये यूनिवर्सिटी का है बेसिकली, और ये एक अन्ना यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड दूसरा कॉलेज है, वो भी चूंकि अन्ना यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड है तो सेम डिग्री देगा, डिग्री पे सेम नाम लिखा रहेगा, तो यहाँ पे उसका भी मेंशन किया गया। अगर आप यहाँ से पढ़े हो तो आपको ये वाला दिखाना होगा रेजोल्यूशन 116, अगर आप डायरेक्टली अन्ना यूनिवर्सिटी के कैंपस से पढ़े हो तो ये वाला रेजोल्यूशन आपके लिए वैलिड है।
सेम डिग्री है, यहाँ पे भी सेम बातें लिखा गया है, बट यहाँ पे इंस्टीट्यूट के रेफरेंस में लिखा गया है, वही सारी चीजें हैं। और जो मैंने आपको एग्जाम्पल बताया था आगे वो एग्जाम्पल भी दिखा दूंगा। यहाँ पे बीटेक फूड टेक्नोलॉजी को बताया गया है कि ये एमएससी होम साइंस के इक्विवेलेंट है। अब कहीं पे मान लीजिए एमएससी होम साइंस क्वालिफिकेशन में मांगा गया है तो बीटेक जो फूड टेक्नोलॉजी वाला है अन्ना यूनिवर्सिटी से पढ़ा हुआ वो उसको अप्लाई कर सकता है। यहाँ पे जो मैंने आपको एग्जाम्पल में दिखाया था कि education qualification consideration of BTech, BE BTech in production engineering degree offered by the Anna University as whatever equivalent to BE BTech of mechanical engineering. मतलब कोई अन्ना यूनिवर्सिटी से प्रोडक्शन पढ़ के आएगा तो उसकी डिग्री मैकेनिकल के इक्विवेलेंट मानी जाएगी। अब अन्ना यूनिवर्सिटी का माना जाएगा, इसके लिए इसका मतलब ये नहीं होता है कि पूरे देश में आप कहीं से भी प्रोडक्शन करके आ गए और आप कहोगे कि नहीं मेरी डिग्री भी मैकेनिकल के इक्विवेलेंट है क्योंकि अन्ना यूनिवर्सिटी का इक्विवेलेंट है। आपको अपने कॉलेज अपने यूनिवर्सिटी का अलग से प्रोड्यूस करना पड़ेगा। तो ये बेसिकली वो सर्टिफिकेट है इक्विवेलेंसी का आप कह सकते हो। गजट होती है ये, आपके यूनिवर्सिटी में जहां से आप पढ़े हो उनके पास उसका सर्टिफिकेट भी दिया जाता है, बेसिकली गजट की कॉपी उनको दिया जाता है। वो आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे प्रोड्यूस करना पड़ता है कि देखिए इस रेजोल्यूशन में मेंशन है कि मेरी डिग्री आपने जो डिग्री मांगा था उसके इक्विवेलेंट है। उसी तरीके से यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग का भी मैंने आपको एग्जांपल दिया था, तो अन्ना यूनिवर्सिटी की मैन्युफैक्चरिंग की ब्रांच है, इनको भी ये कह रहे हैं कि ये किसके बराबर है, मैकेनिकल के इक्विवेलेंट है। इसी तरीके से ढेर सारी ब्रांचेज के हैं। अब बेसिकली ये किया कैसे, अन्ना यूनिवर्सिटी ने ये एप्लीकेशन दिया होगा कि भैया देखो हमारे यहाँ से प्रोडक्शन में जो लड़का करके जाता है उसको प्रॉब्लम होती है फॉर्म फिलअप करने में, क्योंकि वहां पे मैकेनिकल मांगा गया रहता है। अब हमारा जो बच्चा है वो प्रोडक्शन डिग्री लिख देता है और वहां पे उसका कैंसिल कर दिया जाता है कि ये तो प्रोडक्शन में किया इसको हटाओ। तो अब बच्चा क्या करेगा, प्रोडक्शन, प्रोडक्शन लिखेगा, बट वो ये जब डॉक्यूमेंट दिखाएगा तो उसकी डिग्री वैलिड मानी जाएगी। उसी तरीके से फैशन टेक्नोलॉजी अगर अन्ना यूनिवर्सिटी की हो तो ये टेक्सटाइल टेक्नोलॉजी के बराबर माना जाएगा, मतलब कहीं पर टेक्सटाइल मांगा है तो आप फैशन टेक्नोलॉजी वाले उसको अप्लाई कर सकते हैं, स्पेशली अन्ना यूनिवर्सिटी वाले। ये पूरा डॉक्यूमेंट अन्ना यूनिवर्सिटी के रेफरेंस में है, इसमें कई सारे टेक्निकल नॉन टेक्निकल ब्रांचेज के लिए मेंशन किया गया है, तो ये आप देख पाओगे। इसी तरीके से आप जिस भी यूनिवर्सिटी से पढ़े हो उस यूनिवर्सिटी ने अगर कोई जो ट्रेड है, पहले जो ट्रेडिशन है उससे हट के कोई कोर्स ऑफर किया है तो डेफिनेटली वो इक्विवेलेंसी का सर्टिफिकेट लेके आते हैं, अगर उनको दिया गया है तो। जरूरी नहीं है कि उनके पास होगा ही, अगर नहीं होगा तो आपकी ब्रांच इक्विवेलेंट कंसीडर नहीं की जाएगी, होगा तभी कंसीडर किया जाएगा। तो यहाँ पे ढेर सारी चीजें मेंशन किया गया है, बट इन शॉर्ट ये एक एग्जाम्पल था आपको समझने के लिए। तो आपको सर्टिफिकेट कहाँ से लाना है, इस तरीके से गूगल करके गवर्नमेंट वेबसाइट से आप निकाल सकते हो। नहीं निकाल पा रहे हो, ढूंढने में प्रॉब्लम हो रहा है, तो आप जिस भी यूनिवर्सिटी से पढ़े हो वहां पे फोन कॉल मेल कर लीजिए कि मुझे इक्विवेलेंसी का सर्टिफिकेट चाहिए, वो दे दीजिए। सभी लोगों को नहीं पता होगा, आप एडमिन में रजिस्ट्रार ऑफिस में फोन करोगे, बात करोगे तभी पता होगा। ऐसा नहीं कि प्यून एरू गैरू टीचर जिसको भी आप फोन कर दिए सबको ये बातें पता होती है, सबको पता नहीं होता है, वो ऐसे ही आपको समझा के भेज देंगे। तो जो डॉक्यूमेंटेशन का काम करते हैं वहां पे आपको कॉन्टेक्ट करना है। अब ये तो रहा स्टेट गवर्नमेंट का। मान लीजिए आप किसी सेंट्रल गवर्नमेंट की यूनिवर्सिटी से पढ़े हो और वहां पे आपने कोई ऐसा कोर्स किया है जो जनरली उस कोर्स का नाम अलग होता है बट आपकी यूनिवर्सिटी में उसका नाम अलग है, तो जैसा ये नोटिफिकेशन आया है वैसे ही सेंट्रल गवर्नमेंट का नोटिफिकेशन आता है। टेक्निकल कोर्सेज हैं तो उनको एफिलिएशन मिलता है एआईसीटी से। अगर टेक्निकल नॉन टेक्निकल कोर्सेज हैं तो उनको एफिलिएशन इस टाइप का कौन देता है, यूजीसी देता है। तो वेरी सिंपल। तो ये होता है आपकी इक्विवेलेंट एजुकेशन और इक्विवेलेंसी का सर्टिफिकेट। होप्स हो कि सारा मैटर आपको क्लियर हो गया होगा। स्टिल आपके मन में कोई डाउट है तो भैया कमेंट बॉक्स आपके लिए ही बनाया गया है यूट्यूब के द्वारा, तो उसमें लिखिए। पर्सनल लिखना चाहते हैं तो Telegram पे आना पड़ेगा या फिर आपको Instagram पे जाना पड़ेगा, तो दोनों जगह जा सकते हो, उनका भी यूज करके आप मुझे पर्सनल मैसेज कर सकते हो। कोई डाउट होगा तो मैं क्लैरिफाई करूंगा। तो this is the end of this video, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा, ऑल द बेस्ट।